पानी का बुलबुला या पानी के गुब्बारे की तरह कोई कलेक्शन हो जाती है। कुछ भी इस तरह की कलेक्शन एक थैली के जैसे है जिसके अंदर पानी है, उसको सिस्ट कहते हैं। अगर वो सिस्ट के अंदर पानी नहीं है, खून है, ब्लड इकट्ठा हो रखा है, तो वो अक्सर हम जो होता है एंडोमेट्रियोसिस कहते हैं हम उसको। कई बारी उसके अंदर जब अंडा फूटता है तो उसके अंदर यहाँ पे ब्लड इकट्ठा हो जाता है, खून इकट्ठा हो जाता है, तो वो ब्लड की भरी हुई सिस्ट बन जाती है। तो जिनको बहुत ज़्यादा पेन होती है, दर्द होता है माहवारी के टाइम, उनमें ये तक प्रॉब्लम हो सकती है। जिनको इंटरकोर्स के टाइम बहुत ज़्यादा पेन होता है उनको भी ये एंडोमेट्रियोमा हो सकता है।
नमस्कार, Sehatnama में आज बात सिस्ट की। ओवेरियन में यानी अंडेदानी में, अंडाशय में सिस्ट हो जाती है, क्या होती है सिस्ट और इसका इलाज क्या है? Dr Lavleen Sodhi हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। बहुत बहुत स्वागत ma'am.
Thank you.
So ovarian cyst यानी अंडेदानी में सिस्ट होना, uh, सबसे पहले तो ये बताइए कि सिस्ट क्या होती है?
देखो, सिस्ट होती है शरीर के किसी भी भाग में। अगर पानी का बुलबुला या पानी के गुब्बारे की तरह कोई कलेक्शन हो जाती है, आप एक एग्जाम्पल के तौर पे मान के चलिए जो होली के हमारे गुब्बारे होते हैं, उस तरह की आकार, चाहे छोटा हो, एक सेंटीमीटर को हो का हो या दस सेंटीमीटर का, बीस सेंटीमीटर का, कुछ भी इस तरह की कलेक्शन एक थैली के जैसे है जिसके अंदर पानी है, उसको सिस्ट कहते हैं। और जब मैं कहती हूँ शरीर के किसी भी भाग में सिस्ट बन सकती है, मतलब कि ब्रेन में बन सकती है, आँख में बन सकती है, थ्रोट में बन सकती है, लंग्स में बन सकती है, लिवर में, किडनी में, ओवरीज में, कहीं पे भी बन सकती है सिस्ट, ना। अलग अलग कारणों से, इवन मसल्स में सिस्ट बन जाती है। जो गायनी वाले हमारे ऑर्गन्स हैं उनमें अक्सर जो सिस्ट बनती है वो ओवरी में बनती है। ओवरी यानी कि अंडाशय या अंडेदानी, तो उनमें सिस्ट ज़्यादातर देखी जाती है।
कोई रीज़न होते है, वजह होती है कोई?
इसका कारण ये है कि ओवरी शरीर का एक ऐसा अंग है जहाँ पे निरंतर बदलाव आता रहता है। इस तरह से यूट्रस होता है, दोनों तरफ फलोपियन ट्यूब्स, ट्यूबें जो आमतौर पे कहते हैं, और ये अंडाशय या अंडेदानी होती है। तो अंडेदानी की ये खासियत होती है कि इसके अंदर हर महीने बहुत सारी चेंजेस आती हैं। क्यों चेंजेस आती हैं? क्योंकि हर महीने यहाँ पे अंडे बनने शुरू हो जाते हैं। आठ, दस, बारह, पंद्रह अंडे बनने शुरू होते हैं। उनमें से एक अंडा पूरा साइज़ का होके यहाँ से रिलीज़ होता है, ट्यूब उसको उठा के यूट्रस की तरफ ले जाती है, प्रेगनेंसी हो जाती है। कई बारी मोस्ट ऑफ द टाइम ये अंडा जो है मैक्सिमम बीस पच्चीस एम एम का होता है और उसके बाद वो रप्चर हो जाता है, रिलीज़ होता है, ट्यूब उसको उठा के ले जाती है। कई बारी लेकिन वो बड़ा होते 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 ऐसे चार पाँच छः सेंटीमीटर का हो जाता है।
और उसी को फिर हम सिस्ट कहते हैं। कई बारी उसके अंदर जब अंडा फूटता है तो उसके अंदर यहाँ पे ब्लड इकट्ठा हो जाता है, खून इकट्ठा हो जाता है, तो वो ब्लड की भरी हुई सिस्ट बन जाती है। लेकिन ये वाली जो सिस्ट होती है ये टेम्पररी फेज़ है, ये कुछ टाइम के लिए होती है, फिर बॉडी में से खून अब्जॉर्ब हो जाएगा या सिस्ट अपने आप से रप्चर हो जाएगी या उसके अंदर जो पानी है वो शरीर अब्जॉर्ब कर लेगा और वो ख़त्म हो जाती है। तो ये आम चीज़ें हैं जो अक्सर ही कोई भी औरत, कोई भी महिला अल्ट्रासाउंड कराने जाती है उसमें अक्सर लिखा हुआ आएगा कि दाहिनी अंडेदानी में या बाईं बाईं तरफ की अंडेदानी में कोई एक सिस्ट है, दोबारा से अल्ट्रासाउंड किया जाएगा, कुछ टाइम के बाद में वो ख़त्म हो जाती है। तो वो इस तरह की टेम्पररी चेंजेस होती हैं और इनका कोई प्रॉब्लम नहीं है, इनसे शरीर में कोई नुकसान नहीं हो रहा, ये अपने आप ख़त्म हो जाती है, इनकी कोई इलाज की ज़रूरत नहीं है। लेकिन कई बारी सिस्ट्स जो हैं वो इन्फेक्शन से रिलेटेड होती है या ट्यूमर या रसौली भी हो सकती है। रसौली क्या है? रसौली या ट्यूमर होता है जो जो सेल्स नॉर्मली एक कंट्रोल्ड स्टेट में डिवाइड होते हैं या वो बहुत ज़्यादा सेल इकट्ठा हो जाते हैं, ज़्यादा डिवाइड करने शुरू होते हैं, गांठें सी बन जाती हैं, कई बारी उनके अंदर पानी इकट्ठा हो जाता है, वो हम उसको सिस्ट बोलते हैं। तो कई बारी जो सिस्ट होते हैं वो ट्यूमर्स भी होते हैं, कभी वो नॉन कैंसरस ट्यूमर्स होते हैं या कई बारी कैंसर वाले ट्यूमर्स भी होते हैं। उनकी फिर अल्ट्रासाउंड वगैरह में या पेशेंट के जो सिम्टम्स हैं उनमें कुछ अलग टाइप के सिम्टम्स मिलते हैं। अल्ट्रासाउंड की जो तस्वीर है उसमें हमें अलग मिलता है कि अगर कोई गांठ नज़र आ रही है अंडेदानी में जिसके अंदर सिर्फ पानी भरा हुआ है, जिसके अंदर सेक्शंस नहीं है, भाग नहीं है, डिविजन्स नहीं है और उसमें कोई ठोस हिस्सा नहीं है, कम उम्र की लेडी है, तो उसमें हमें पता है कि ये टेम्परेरी सिस्ट है, ये कुछ टाइम के बाद ख़त्म हो जाएंगी। अगर वो सिस्ट के अंदर पानी नहीं है, खून है, ब्लड इकट्ठा हो रखा है, तो वो अक्सर हम जो होता है एंडोमेट्रियोसिस कहते हैं हम उसको, एक ऐसी बीमारी होती है जहाँ पे जो मेंसेस की ब्लीडिंग होती है, माहवारी की ब्लीडिंग यूट्रस के अंदर से तो बाहर आ जाती है, जो नॉर्मल निकास है बच्चेदानी का, यूट्रस का बाहर, वहाँ से ब्लीडिंग होती है, साथ साथ में ओवरी के अंदर या ट्यूब के अंदर वहाँ पे भी ब्लीडिंग होनी शुरू हो जाती है। अब उसका तो बाहर कोई निकास है नहीं, तो वो ब्लड वहाँ पे इकट्ठा रहता है, खून इकट्ठा होते होते वो सिस्ट बन जाती है, खून से बड़ी भरी हुई। उसका नुकसान होता है क्योंकि अंदर ही अंदर उसकी वो जो सिस्ट बनती है उसके साथ ट्यूब भी चिपक जाएगी, यूट्रस भी चिपक जाएगा, कई बारी इंटेस्टाइन और यूरेटर जो बाकी शरीर है के भाग है वो भी वहाँ पे आके चिपक जाते हैं। पीरियड्स में ऐसी लेडीज़ को फिर बहुत पेन होनी शुरू हो जाती है, उनकी अंदर की जो सारी एनाटमी है, स्ट्रक्चर्स हैं, वो सारे डिस्टॉर्ट हो जाते हैं, टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं। तो उनको अक्सर कंसीव करने में प्रॉब्लम आती है। उनको एक तो दर्द होती है पीरियड्स के टाइम, इंटरकोर्स के टाइम, फिर कंसीव करने में दिक्कत आती है। तो उस तरह की वो जो खून वाली रसौलियाँ जिनको हम कहते हैं एंडोमेट्रियोमा।
तो ये साइंस है, ये सिम्टम्स होते हैं, तब आ, शायद कोई भी महिला जाके चेकअप कराएगी।
हाँ, बिल्कुल। तो जिनको बहुत ज़्यादा पेन होती है, दर्द होता है माहवारी के टाइम, उनमें ये तक प्रॉब्लम हो सकती है। जिनको इंटरकोर्स के टाइम बहुत ज़्यादा पेन होता है उनको भी ये एंडोमेट्रियोमा हो सकता है, ठीक है ना। तो इसका फिर अलग से इलाज होगा। अगर किसी को रसौली बनी है, रसौली भी नॉन कैंसरस रसौलियाँ होती हैं, उनको अक्सर हम छोड़ देते हैं कि 10 सेंटीमीटर तक भी अगर चले जाए, 8 सेंटीमीटर तक चले जाए, उसके अंदर कोई ऐसा अल्ट्रासाउंड वगैरह में कोई निशानी या हम लोग एमआरआई, सीटी स्कैन भी करा लेते हैं, कहीं पे हमें लगे कि नहीं कोई ऐसी निशानी नहीं है कि इसमें कैंसर हो सकता है, तो फिर हम कई बार बहुत टाइम तक छोड़ देते हैं कि अगर बड़ी होगी तो निकाल देंगे। और कई जो रसौलियाँ होती हैं, सिस्ट्स होती हैं, उनमें कहीं पे सॉलिड पोर्शन होगा, कहीं पे सिस्ट वाला पोर्शन होगा, उनके अंदर खून का बहाव अल्ट्रासाउंड कलर डॉपलर में दिखता है कि बहुत ज़्यादा है, उनमें हमें शक होता है कि ये कैंसर हो सकता है। और अक्सर जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है उस समय उन ज़्यादा उम्र की लेडीज़ में अगर सिस्ट बने, स्पेशली Menopause के बाद सिस्ट बने या ट्यूमर्स बने, तो फिर हमें शक होता है कि इनमें कैंसर होने का ज़्यादा चांस है। फिर उनको इमीडिएट ऑपरेशन करना ज़रूरी हो जाता है, उनको हम वॉच नहीं कर सकते। तो हर तरह की सिस्ट का अलग कारण हो सकता है, पहले हम असेस करते हैं कि क्या कारण हो सकता है, उसी के हिसाब से इलाज होगा।
हम्म।
और अगर सिम्टम्स हैं, देखने में नहीं ज़्यादा प्रॉब्लम लग रही, लेकिन कई लेडीज़ कई बारी वो सिस्ट ट्विस्ट हो जाती है, बल खा जाती है, बल खा जाती है तो बहुत ज़्यादा सिवियर पेन होनी शुरू हो जाती है, जिसको हमारी मेडिकल टर्म्स में कहते हैं टॉर्जन, ट्विस्ट होना या टॉर्जन होना। तो उसमें तो इतनी इमरजेंसी हो जाती है कि हमें इमीडिएट ऑपरेशन करना पड़ता है, नहीं तो अंडेदानी को हंड्रेड परसेंट डैमेज हो जाएगा यंग एज में भी। तो डिपेंड करता है क्या कॉज है, क्या सिम्टम्स है, और उस हिसाब से ही फिर इलाज हो।
तो हर जो सिस्ट होती है फिर उसका इलाज सर्जरी ही होता है?
नहीं, ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है। जैसे जो मैं कह रही हूँ आपको एंडोमेट्रियोसिस वाली होती है, एंडोमेट्रियोमास होती है, ब्लड वाली, खून वाली रसौलियाँ जो होती हैं, सिस्ट, उनका अक्सर दवाइयों से ट्रीटमेंट हो जाता है।
हम्म हम्म।
बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है पेशेंट को, लेडी को बहुत ज़्यादा दर्द है और दवाइयों से नहीं इलाज हो पा रहा या उसको कंसीव नहीं हो रहा हो, हो पा रहा, तो फिर हम ऑपरेशन भी करते हैं। अगर नहीं होता, ऑपरेशन से भी नहीं होता, तो प्रेगनेंसी होने के लिए आईवीएफ, टेस्ट ट्यूब बेबी वाली टेक्निक्स भी अपनाते हैं, लेकिन बहुत बारी उनका इलाज जो है दवाइयों से ही हो जाता है।
तो नटशेल ये सिम्टम्स नज़र आए, जैसे आपने जो सिम्टम्स बताए हैं, तो ज़रूर डॉक्टर के पास कंसल्ट करना चाहिए। इसके अलावा कुछ और चीज़ें जिससे ये शक हो सकता है कि ओवरीज में सिस्ट है?
एब्सोल्युटली।
सिम्टम्स नहीं हैं तो बार बार कोई ऑपरेशन या कोई अल्ट्रासाउंड या कुछ भी कराने की ज़रूरत नहीं होती है ना। सिम्टम्स हैं तो फिर हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। और सिम्टम्स जैसे कि हमने बताया कि कईयों को पीरियड्स भी इरेगुलर हो जाते हैं सिस्ट के रहते हुए, कि टाइम से पीरियड नहीं आ रहा, डिलेड पीरियड हो रहा है, या पीरियड के बीच की नॉर्मल पीरियड्स के बीच में अचानक से ब्लीडिंग होनी शुरू हो जाएगी, या फिर बाकी तो पेनफुल पीरियड्स, पेनफुल इंटरकोर्स, भूख ना लगना, जिनके अंदर कैंसर की निशानी निशानियाँ जो होती हैं ओवेरियन सिस्ट या ओवेरियन ट्यूमर वालों के, उनमें अक्सर कई बार कोई भी गायनिकोलॉजिकल सिम्टम नहीं आता। उनके सिम्टम सिर्फ होते हैं कि भूख नहीं लगती, एसिडिटी हो रही है, डकार आ रहे हैं, पेट फूल रहा है, गैस बहुत बन रही है। तो इस कारण से जो ओवरी के कैंसर पेशेंट्स हैं कई बारी बहुत देर तक डॉक्टर के पास पहुंचते नहीं हैं, क्योंकि उनके सिम्टम्स ऐसे होते हैं कि उन्हें शक ही नहीं जाता कि कहीं प्रॉब्लम है। अब जैसे जैसे उम्र बढ़ती है बदहज़मी तो बहुत सारे लोगों को होती है, डकार आना, खाना ना पचना तो बहुत कॉमन सिम्टम है। तो इसी कारण से ओवरी का जो अंडाशय का कैंसर है कई बार बहुत देर से डायग्नोज होता है, एडवांस स्टेज हो जाती है, क्योंकि कई बार कोई सिम्टम आता ही नहीं। तो इस तरह के सिम्टम्स के साथ भी जब हमारे पास कोई औरत आती है तो हम ovarian cancer के बारे में सोचते हैं।
तो ये सिम्टम्स हो, पॉलीसिस्टिक ओवरीज क्या है?
पॉलीसिस्टिक ओवरीज में भी सिस्ट्स होती हैं ओवरीज के अंदर, लेकिन वो बहुत छोटे छोटे एग्स होते हैं, फॉलिकल्स। तो वो छोटे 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 बहुत सारे अंडे, जैसे कि मैंने आपको पहले एक बोला कि हर महीने आठ, दस, बारह, पंद्रह एग बनने शुरू हो जाते हैं, उनमें से एक एग पूरा मैच्योर होगा। तो जो पॉलीसिस्टिक ओवरीज वाली जो महिलाएं होती हैं उनकी अंडेदानियों में बहुत सारे एग्स, बीस, पच्चीस, तीस एग्स एक साथ बनने शुरू हो जाते हैं और वो छोटे-छोटे बबल्स या बुलबुले की तरह नज़र या छोटे-छोटे छाले जैसे होते हैं वो ओवरीज के अंदर नज़र आते हैं। तो उनको बोलते हैं पॉलीसिस्ट, मतलब बहुत सारी सिस्ट। और क्योंकि बहुत सारे इस अंडे एक साथ बनना शुरू हो जाते हैं, उनमें से कोई भी मैच्योर नहीं होता पूरा, तो जब कोई भी मैच्योर नहीं होता तो पीरियड डिले हो जाता है और अक्सर इन लेडीज़ को फिर कंसीव करने में प्रॉब्लम आती है या हार्मोनल इम्बैलेंस होना शुरू हो जाता है।
तो इसका भी इलाज होता है?
उसका इलाज दवाइयों से ही होता है। उसके अंदर हम बहुत ही रेयरली सर्जरी करते हैं। आज की डेट में दवाइयाँ बहुत अच्छी हैं तो ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं होती।